किसान भाईयों आज की वीडियो में हम बात करने वाल हैं कि धान में तनाचिदक का नियंतरन कैसे करें आज की वीडियो में मैं आपको कुछ दवाईयों के नाम बताऊंगा जिससे कि आप अराम से आसानी से आप अपने फसलों में धान के फसलों में तना छेदक का नियंदरन कर सकते हैं तो बीना समय गए हम चलते हैं वीडियो के और और किसान भाई अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर को ले साथ इसाथ बेल आइकन को आल टे करके क्रिसी से जुड़ी जानकारी सबसे पहले तो देखे धान में जो तना छेदक का अटेक होता है वो दो बार होता है एक तो रोपाई के 50-60 दिन के भीतर और जो दूसरा होता है वो धान में बालिया निकलने के समय तो आज हम जिस ट्रॉपिक के बात करने वाले जो रुपाई के 50-60 दिन के भीतर है उसके बारे में हम बात करने वाले तो हमारे लिष्ट में जो सबसे पहले नंबर पे जो इंसेक्टिसाइड आता है वो क्लोरेंटा नेली परो 0.5% जिसे आप अपने खेतों में फटेरा के नाम सी भी डालते हैं मैंने भी इस पे इसपेशली एक वीडियो बना रखा है आप उससे पूरा डीटेल जान सकते हैं आई बटन पे आप प्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं लेकिन थोड़ा समय इसके डिटेल के बारे में बता दू तो इसको आपको अपने फसलों में 8 से 10 केजी प्रती हेक्टेर के हिसाब से देना होगा और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा देखा जाते हमारे लिष्ट में जो दूसरे नंबर का जो इंसेक्टिसाइड है वो सिंजेंटर कमनी का वर्टागो है मैं आपको एक बात बता दू इसको मैंने भी अपने फसलों में उप्योग किया और इसका रिजल्ट भी मैंने बहुत अच्छा देखा इस पर भी मैंने एक इस्पेशली वीडियो बना रखा है जो आप आई बटन पर मैं दे दूँगा आप उस पर भी जा कि आप पूरा इसका डिटेल ले सकते हैं और जान सकते हैं थोड़ा और मोटा मोटी मैं आपको समझा दो तो आपको अपने फसलों में 2-3 केजी प्रती एकड की हिसाब से अपने फसलों में इसका छिड़काओ करें और चुनिंदा ये इंसेक्टिसाइड हैं तो इसको क्या करना है कार्बो फ्यूरान 3% सीजी को आप अपने फसलों में 25-26 केजी प्रती हेक्टेर की हिसाब से अपने फसलों में छिड़काओ करें और जो चौथे नंबर और जो लाष्ट हमारा इंसेक्टिसाइड है वो कार्बो फ्यूरान 16% जी है इसको आप अपने फसलों में 16 केजी प्रती हेक्टेर के हिसाब से दे सकते हैं इसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा देखा जाते है किसान भी एक बात मैं आपको बता मिलते हैं किसी अगले वीडियो में अच्छी जानकाई के साथ तब तक ले धन्यवाद जहीं जह किसान